हे गाइस, ओम नमः शिवाय, जय महाकालेश्वर। तो आज इस वीडियो में अपन बात करने वाले हैं lpu का एमबीए का प्लेसमेंट। मेरे सेक्शन की बात करूंगा, पूरी यूनिवर्सिटी का प्लेसमेंट कैसा है क्या है मेरे को कोई आइडिया नहीं है। पूरे एमबीए का डेटा बहुत बड़ा था, उसकी कभी और बात कर लेंगे। आज सिर्फ मैं मेरे सेक्शन की बात करने वाला हूं जो कि Q two one double four section था, ठीक है। बहुत सारे स्टूडेंट का जब मैसेज आता था मेरे को इंस्टाग्राम पे या फिर फ़ोन कॉल पे जब बात होती थी भाई लोगों से, बहन लोगों से, जो भी है, तो बहुत सारे स्टूडेंट का मैक्सिमम क्वेश्चन यही होता था कि प्लेसमेंट कैसा है, Highest पैकेज कितना है, लोवेस्ट कितना है, एवरेज कितना है, क्या-क्या प्रॉब्लम्स आती हैं। तो इस वीडियो में अपन वो ही सब टॉपिक पे बात करने वाले हैं, ठीक है। मैं तो तुमको सिर्फ चीज़ें बता दूंगा, उनको मानना या नहीं मानना तुम्हारे हाथ में है। तुम सिर्फ मेरा पीओवी सुन लो, ठीक है। बाकी तुमको तुम्हारा दिमाग लगाना है और तुम्हारा दिमाग लगा के ही चीज़ें करनी है। मैं सिर्फ जो मैंने ऑब्जर्व करा है, जो मेरा एक्सपीरियंस रहा है, वो सिर्फ शेयर कर रहा हूँ आप लोगों के साथ। ज़रूरी नहीं है कि वो तुम मानो, ठीक है, और ज़रूरी नहीं है कि वैसा ही तुम्हारे साथ हो। तो आपको सबसे पहले एक चीज़ बता देता हूँ कि मेरे पास जो डेटा था प्लेसमेंट का या फिर जिनकी इंटर्नशिप लगी उसके बाद में प्लेसमेंट हुआ, तो मेरे पास जो डेटा था वो 28 अप्रैल 2023 तक का डेटा था, ठीक है। उसके बाद भी हो सकता है प्लेसमेंट लगी हो, इंटर्नशिप लगी हो, बट उसके बाद का मेरे को कुछ नहीं पता। हाँ तो गाइस, सबसे पहले अपन बात कर लेते हैं कि मेरी क्लास में टोटल स्टूडेंट्स कितने थे। मेरी क्लास में टोटल स्टूडेंट्स थे 66, ठीक है। अब 66 स्टूडेंट के अंदर से 46 स्टूडेंट ऐसे थे जिनका प्लेसमेंट हो गया था या फिर जो इंटर्नशिप पे थे। अब यहाँ पे जो मैं इंटर्नशिप की बात कर रहा हूँ ना, हो सकता है इधर इंटर्नशिप के ऊपर पहले जिनकी एक या दो महीने के लिए जो इंटर्नशिप के लिए कंपनियां आई थी ना, हो सकता है वो स्टूडेंट हो, हो सकता है जो प्लेसमेंट के लिए आगे कंपनी आई हो वो स्टार्टिंग में इंटर्नशिप ट्रेनिंग टाइम या फिर प्रोविजन टाइम जो होता है वो वाले स्टूडेंट हों, ठीक है। तो उन दोनों में से कोई से भी हो सकते हैं। पहले क्या था, जब पहले एक या दो महीने की जो इंटर्नशिप होती है जिसका आगे हमको सर्टिफिकेट देना पड़ता है या फिर फिफ्थ टर्म में जिसकी रिपोर्ट देनी पड़ती है, ठीक है। आपको बताया था मैंने जो इंटर्नशिप वाली एक मेरी वीडियो थी 45 डेज की, ठीक है, उसके अंदर आपको सब कुछ समझ आ जाएगा। तो उस टाइम पे क्या होता है, बहुत सारी ऐसी कंपनी आती है जो 7 महीने, 10 महीने, 1 साल या फिर पूरी एमबीए की डिग्री तक इंटर्नशिप के लिए रखती है बच्चे को, और उसके बाद वो प्लेसमेंट का ऑफर दे देती है, जो भी उसका 10 लाख 7 लाख का पैकेज होता है। इंटर्नशिप पे जो थे, हो सकता है उनको बाद में पीपीओ मिल जाए, हो सकता है उनको पीपीओ नहीं मिले, तो 50-50 चांसेस हैं, ठीक है। अब आगे बता दूंगा मैं क्यों चांसेस है, क्यों चांसेस नहीं है, ठीक है। इतना तो आपको समझ आ ही गया कि 66 स्टूडेंट के अंदर से 46 स्टूडेंट ऐसे थे जो प्लेसमेंट पे थे या फिर जिनकी इंटर्नशिप चल रही थी, ठीक है। जो बाकी के 20 स्टूडेंट थे उनका कोई आइडिया नहीं है मेरे को कि वो प्लेस हुए या नहीं हुए।
या फिर उनकी इंटर्नशिप लगी या नहीं लगी, उनका कुछ नहीं पता। अब 46 स्टूडेंट के अंदर से 22 स्टूडेंट ऐसे थे जिनका प्लेसमेंट हो गया था। अब यहाँ पे प्लेसमेंट का क्या मतलब है कि 5 लाख या 7 लाख की कोई कंपनी आई, ठीक है, और उस कंपनी ने स्टूडेंट्स को स्टार्टिंग से ही सैलरी देनी चालू करी थी, ठीक है। और 46 के अंदर से ही 24 स्टूडेंट जो इंटर्नशिप पे थे, ठीक है, जिनको पहले इंटर्नशिप का टाइम था कि आप इतने महीने इतने पैसे में काम करोगे, उसके बाद आपको प्लेसमेंट मिलेगा या उसके बाद आपका जो प्री प्लेसमेंट ऑफर है वो कंपनी देगी, समझ रहे हो। तो सीधी बात यह है कि 22 स्टूडेंट में से 7 से 8 स्टूडेंट ऐसे थे जिन्होंने इंडिपेंडेंट ऑफर ले लिया था, बाकी के बचे 14 स्टूडेंट्स जिन्होंने ऑफर लिया था यूनिवर्सिटी के थ्रू, ठीक है, जो प्लेसमेंट का ऑफर लिया था उन्होंने यूनिवर्सिटी के थ्रू लिया था। ये बात कर रहा हूँ मैं 22 स्टूडेंट्स की, ठीक है। अब बात कर लेते हैं अपन टोटल 46 स्टूडेंट में से कितने स्टूडेंट ऐसे थे जिन्होंने इंडिपेंडेंट ऑफर लिया था, इंटर्नशिप और प्लेसमेंट दोनों को मिला के बात कर रहा हूँ, ठीक है। तो 30 स्टूडेंट ऐसे थे जिनका प्लेसमेंट या फिर इंटर्नशिप जो लगा था वो यूनिवर्सिटी के थ्रू लगा था, ठीक है। बाकी के रहे 16 स्टूडेंट्स, तो 16 स्टूडेंट ऐसे थे जिनका इंडिपेंडेंट ऑफर था टोटल 46 स्टूडेंट के अंदर से, समझ रहे हो। अब कई कई सोच रहे होंगे कि इंडिपेंडेंट ऑफर लेने की कहाँ ज़रूरत आ गई स्टूडेंट को भाई। तो भाई इंडिपेंडेंट ऑफर अगर मान लो मेरे कोई नोन में है, मेरा जानकार है, या फिर लिंक्डइन के थ्रू कोई मेरे को अच्छी जॉब प्रोफाइल मिल जाती है जो मेरे को पसंद है, ठीक है, या फिर वो सामने वाला बढ़िया नोट दे रहा है, मतलब अच्छे पैसे दे रहा है, तो मैं उधर चला जाऊंगा। ट्राई तो हर स्टूडेंट यही करता है ना कि अच्छी जॉब प्रोफाइल हो, अच्छा पैसा जहाँ मिले वहाँ वहाँ चला जाऊँ। तो इंडिपेंडेंटली अगर कोई कंपनी आपको मिल रही है, आप किसी कंपनी को अप्रोच कर रहे हो, या फिर आपके कोई जानकार हैं या फिर आपके कोई अच्छे कॉन्टैक्ट्स हैं, तो उधर से आप इंडिपेंडेंट ऑफर ले लोगे। प्लेसमेंट के लिए तो सबको कंपनियां आएंगी भाई, ऐसा नहीं है कि इंडिपेंडेंट जिसको लेना है उसके लिए कंपनी नहीं आएगी। तो ये वाली सारी चीज़ें आपको समझ में आ गई होगी कि कितने स्टूडेंट क्लास में थे, कितनों का प्लेसमेंट हुआ, कितनों का इंडिपेंडेंट, कितनों का यूनिवर्सिटी के थ्रू, कितने इंटर्नशिप हैं, ठीक है। तो एक बात बताता हूँ कि कुछ समय पहले मैंने मेरे दोस्त को फ़ोन करा था, ठीक है, जो मेरा क्लासमेट था, नोट्स वगैरह चाहिए थे यार मेरे को, तो साथ में उससे मैंने ये भी पूछ लिया कि भाई कितने के स्टूडेंट रह गए क्लास में जिनका प्लेसमेंट वगैरह नहीं हुआ, क्योंकि इसीलिए ही पूछा था क्योंकि बहुत सारे भाई लोगों का जब मैसेज आता है वो पूछते हैं कि भैया कितने स्टूडेंट रह गए आपकी क्लास में जिनका प्लेसमेंट नहीं हुआ, ठीक है। तो बता रहा था 20 के आसपास स्टूडेंट रह गए जिनका प्लेसमेंट अभी तक नहीं हुआ है, बट उनका भी प्लेसमेंट हो जाएगा।
क्योंकि वो कह रहा था कंपनीज वगैरह तो आ ही रही हैं बट वो रजिस्टर ही नहीं करते क्योंकि मार्केटिंग एंड सेल्स की कंपनी है, या फिर उनको जॉब प्रोफाइल सही नहीं लग रहा, या फिर जो पैकेज है वो कम हो गया था उस टाइम पे, ठीक है। हो सकता है उनमें से अभी बहुत स्टूडेंट का प्लेसमेंट हो भी गया हो, हो सकता है कईयों का नहीं भी हुआ हो, तो उसकी मेरे को कोई आइडिया नहीं है, ठीक है। ये एक महीने पहले की बात बता रहा हूँ जो मेरी फ़ोन कॉल पे मेरे दोस्त हुई थी जब 20 के आसपास स्टूडेंट रह गए थे, ठीक है। और आपको जो ये डाटा बता रहा हूँ ये 28 अप्रैल का बता रहा हूँ, जो 66 स्टूडेंट्स थे, ठीक है, उसमें से 46 का प्लेसमेंट इंटर्नशिप लग गया था। अब आप सोच रहे होगे कि यार अभी भी एक महीने पहले जब इसने फ़ोन करा खुद के दोस्त को, जब भी 20 स्टूडेंट बता रहा था वो, तो भाई एक चीज़ ये समझो कि जो उस टाइम पे इंटर्नशिप पे थे, मैंने क्या बोला, 46 स्टूडेंट ऐसे थे जो प्लेसमेंट हो गई थी या फिर इंटर्नशिप पे थे। अब जो पहले इंटर्नशिप पे थे, हो सकता है भाई उनको पीपीओ नहीं मिला हो, तो समझ रहे हो, हो सकता है वो यूनिवर्सिटी वापस चले गए हो, वापस अब जो कंपनी आ रही है उस टाइम पे वो प्लेसमेंट वापस ले लेंगे, ठीक है, क्योंकि उनकी इंटर्नशिप लगी थी। अगर उनको पीपीओ नहीं मिला तो वो वापस यूनिवर्सिटी चले गए, क्योंकि अभी तो 2 साल पढ़े हैं ना, पूरे थोड़ी हुए थे उनके, तो उस, उनको बाद में प्लेसमेंट के लिए जो कंपनी आ रही है वो बैठेंगे, प्लेसमेंट ले लेंगे। तो ऐसे भी थे स्टूडेंट। तो ओवरऑल वो बत-, बोल रहा था कि 20 के आसपास स्टूडेंट हैं जिनका प्लेसमेंट अभी तक नहीं हुआ, बट हो जाएगा। तो हाल फिलहाल अभी जब मैं चेक करता हूँ कई कई बार लिंक्डइन ओपन करके, तो कई कई स्टूडेंट को मैं देखता हूँ कि वो डाल रहे होते हैं खुद की पोस्ट कि हाँ हम इस कंपनी में चले गए, हाँ इस कंपनी में चले गए। तो प्लेसमेंट तो हो ही रहा है ना बच्चों का, बट वो ये कि जॉब प्रोफाइल और कंपनी जब उनके हिसाब की आएगी तो वो रजिस्टर मार लेंगे, प्लेसमेंट ले लेंगे। तो अब बात कर लेते हैं कि Highest पैकेज कितना गया था मेरी क्लास में, ठीक है। तो मेरी क्लास में Highest पैकेज गया था 10 लाख सीटीसी का, ठीक है। अब मैं यहाँ पे सीटीसी क्यों बोल रहा हूँ, ये सीटीसी का क्या सीन है ये भी मैं आपको बता दूंगा आगे, ठीक है। तो 10 लाख का Highest था, average था 4.5 से 5 लाख का, और लोवेस्ट मैं बोलूँगा कि 3 लाख रुपए का। लोवेस्ट 3 लाख क्यों हो गया ये भी मैं आपको बता दूंगा। अपन ने बात कर ली 10 लाख रुपए Highest पैकेज है, तो भाई 10 लाख सीटीसी है, सीटीसी बोले तो कॉस्ट टू कंपनी। अब 10 लाख क्या स्टूडेंट को पूरा का पूरा मिल रहा है? ये क्या फिक्स्ड अमाउंट है? ये फिक्स्ड अमाउंट नहीं है। 10 लाख सीटीसी में से फिक्स्ड अमाउंट अलग होगा और वेरिएबल अमाउंट अलग होगा। कितना है? 10 लाख में से 7 लाख फिक्स्ड था और बाकी का वेरिएबल है। अब ये वेरिएबल क्या चीज़ है? वेरिएबल में भाई इंसेंटिव, बोनस, परफॉर्मेंस, टारगेट, ये सब चीज़ें आता है कि अगर आप अच्छा करोगे तो हो सकता है वेरिएबल अमाउंट जो 3 लाख रुपए है वो आपको मिल जाए, नहीं तो भाई वो नहीं मिलेगा। वेरिएबल का कुछ कंफर्म नहीं होता कि वो आपको मिलेगा या नहीं मिलेगा, ये आपकी परफॉर्मेंस पे डिपेंड करता है और आपके बॉस पे डिपेंड करता है या फिर कंपनी पे डिपेंड करता है कि वो देना चाहती है या नहीं देना चाहती। बट एक चीज़ ये समझो कि वेरिएबल को यही मान के चलो कि वो आपको नहीं मिलने वाला, मिल तो जाएगा अगर आप अच्छा परफॉर्म करोगे, जो भी उनके पैरामीटर्स हैं, ठीक है, वेरिएबल के, कंपनी पैरामीटर्स देगी कि आपके ये ये चीज़ें हम ऑब्जर्व करेंगे, उसके बाद आपको वेरिएबल अमाउंट देंगे, तो मिल तो जाएगा। बट मान के यही चलो कि आपको नहीं मिल रहा, बट आपको जो मिल रहा है वो फिक्स्ड अमाउंट है जो आपकी मंथली सैलरी में आएगा। आपकी जो मंथली सैलरी आने वाली है वो फिक्स्ड अमाउंट के अकॉर्डिंग ही आने वाली है। फॉर एग्जांपल ये ले लो कि मेरी जो सैलरी है वो 4.5 लाख है फिक्स्ड, तो मेरे को उसके हिसाब से 37,500 मिल जाएंगे, ठीक है, या फिर 37,000 मिल जाएंगे, जो भी उसके हिसाब से सैलरी बनेगी वो मिल जाएगी। जो वेरिएबल अमाउंट होता है वो आपको मिलना होगा तो एक बार में ही सारा का सारा मिल जाएगा, जब आपका फाइनेंशियल ईयर हो सकता है एंड हो रहा हो तब मिले, ठीक है, वो आपकी पूरा का पूरा परफॉर्मेंस के ऊपर है भाई, ठीक है। तो अब आप समझ गए होंगे कि भाई 10 लाख सीटीसी का सीन क्या है, Highest पैकेज कितना है। Highest पैकेज 10 लाख है, ठीक है, बट फिक्स्ड अमाउंट कितना है, 7 लाख रुपए है। ये चीज़ समझो। average package मैंने आपको बता ही दिया 4.5 से 5 लाख का है। वापिस से एक एग्जांपल और दे देता हूँ, मेरा खुद का एग्जांपल दे देता हूँ। जैसे मेरी जो कंपनी आई थी उसका जो सीटीसी था वो 5 लाख था, ठीक है। अब 5 लाख के अंदर से हम लोगों का 4.5 लाख था, ठीक है, फिक्स्ड अमाउंट, और वेरिएबल अमाउंट 50,000 था। अब हमारा जो 50,000 था ये डिपेंड करता था कि हमारा परफॉर्मेंस कैसा है, ठीक है, हम हमारा फील्ड पे डेली जा रहे हैं या नहीं जा रहे हैं, हम डेली वेयर हाउस विजिट कर रहे हैं या नहीं कर रहे, हमारा हमारे स्टाफ के साथ बिहेवियर कैसा है, हमारी अटेंडेंस कितनी है। तो बहुत सारे पैरामीटर्स होते हैं जिसके ऊपर वेरिएबल अमाउंट डिपेंड करता है, ठीक है। आपने क्या क्या ऐसा काम करा है जिससे कंपनी को फ़ायदा हुआ है, ठीक है, तो वो आपसे पूछती है ये सब चीज़ें। आप यकीन नहीं करोगे, 20 लाख की कंपनी आ रही है तो उसमें से कई कंपनी ऐसी हो सकती हैं जिनका फिक्स्ड अमाउंट खाली 7 लाख ही हो, बाकी का पूरा वेरिएबल हो। कई कंपनी ऐसी भी हो सकती हैं 20 में से 10 लाख हो फिक्स्ड और बाकी का 10 लाख वेरिएबल हो। कई कंपनी तो ऐसी आती हैं जिनका फिक्स्ड बहुत कम है, वेरिएबल ज़्यादा है। तो चीज़ समझो ना कि वेरिएबल ज़्यादा का मतलब वो इंसेंटिव, टारगेट, परफॉर्मेंस के बेस्ड पे है, समझ रहे हो। सीटीसी तो इतना बड़ा बड़ा कर दिया उन्होंने, बट फिक्स्ड और वेरिएबल अमाउंट भी तो देखो ना भाई, कौन सा कितना कितना है। जब आपके पास कंपनी आती है पोर्टल के ऊपर जो शो होंगी, ठीक है, उसके बाद आप रजिस्टर करोगे, उसके पास में ही एक और ब्रैकेट होता है जिसमें लिखा होता है सी जॉब प्रोफाइल, तो उसमें पूरा का पूरा कंपनी के बारे में इंफॉर्मेशन दी हुई होती है कि कितने का पैकेज लेके आई है, कौन सी जॉब प्रोफाइल के लिए आई है, ठीक है, तो सारी चीज़ें ए टू जेड दी हुई है। शुरू में कितना पैसा देंगे आपको, तो सब दिया होता है, तो वहाँ पे अच्छे से पढ़ो उसको। तो ये चीज़ समझानी इंपॉर्टेंट थी क्योंकि बहुत सारे स्टूडेंट हैं उनको पता ही नहीं होता कि फिक्स्ड और वेरिएबल का सीन क्या है। वो सिर्फ ये देख लेते हैं, अरे यार मेरे दोस्त के दोस्त का तो 10 लाख का पैकेज लगा, अरे यार उसका तो 15 लाख का पैकेज लगा है, अरे भाई ठीक है मान ली बात उसका 20 लाख का पैकेज लगा है, बट भाई उनसे ये भी तो पूछो कि आपका क्या ये पूरा का पूरा अमाउंट फिक्स्ड है अगर फिक्स्ड नहीं है तो इसमें से फिक्स्ड कितना है? 20 लाख अगर मान लो किसी का पैकेज लग गया तो उसमें से उसका फिक्स्ड अमाउंट कितना है ये भी तो पूछो। हो सकता है फिक्स्ड उसका 7 लाख की हो, बाकी का पूरा का पूरा वेरिएबल हो। तो तुम ये क्यों देखते हो कि 20 लाख का पैकेज है? अब मेरे से भी बहुत सारे स्टूडेंट जब फोन करते हैं ना, कहीं कहीं जब मैसेज करते हैं, तो वो ये पूछते हैं भैया कितने लाख का पैकेज लग जाता है? तो मैं उनको जब बोलता हूँ 10 का लग जाता है, 15 का भी लग जाता है, कईयों का 12 का लग जाता है, तो वो बोलते हैं सही है यार, बहुत बढ़िया है। बट उनको ये नहीं पता कि फिक्स्ड क्या है और वेरिएबल क्या है। तो भाई उसमें से फिक्स्ड अमाउंट होता है कुछ जो आपको 100% मिलेगा, वेरिएबल का कोई अता पता नहीं है मिलेगा या नहीं मिलेगा। तो आज के बाद अगर किसी से पूछो कि भाई तेरा कितना पैकेज है, तो उससे ये भी पूछ लेना इसमें से फिक्स्ड अमाउंट कितना है जो इन हैंड सैलरी तेरे को मंथली मिल रही है, क्योंकि वेरिएबल का तो कोई अता पता नहीं, वो परफॉर्मेंस बेस्ड है पूरा का पूरा, वो भी अलग पैरामीटर्स होते हैं, मैंने आपको समझा ही दिया। तो ये चीज़ को हमेशा ध्यान रखना, ठीक है। अब कई कई स्टूडेंट का एक और क्वेश्चन था, मेरे को याद आ गया, वो बोलते हैं कि भैया बहुत सारी यूनिवर्सिटी होती है, उनकी वेबसाइट पे लिखा होता है 50 लाख का पैकेज लगा है, ठीक है, कईयों का 25 लाख, 30 लाख, 35, 40, तो ऐसे ये क्या सच है क्या? भाई होता तो सब सच ही है, ये झूठ नहीं है, क्योंकि कोई भी कॉलेज या कोई भी यूनिवर्सिटी खुद की वेबसाइट पे लिख रही है, झूठ तो वो लिख ही नहीं सकती, ये समझो। बट इसमें ये होता है कि वो 25 लाख अगर मान लो कोई यूनिवर्सिटी या कॉलेज लिख देती है खुद की वेबसाइट पे, तो 25 लाख में से हो सकता है वो 25 लाख सीटीसी हो और 25 लाख के अंदर से फिक्स्ड अमाउंट कुछ और हो और वेरिएबल अमाउंट कुछ और हो। 25 लाख लिख दिया, अब हो सकता है 10 लाख फिक्स्ड हो, बाकी का सारा वेरिएबल हो, हो सकता है 15 लाख फिक्स्ड हो। अब वो फिक्स्ड तुमको नहीं पता ना, वो फिक्स्ड उसी स्टूडेंट को पता है जो प्लेसमेंट लिया है उस कंपनी में, या फिर जिसका 25 लाख का प्लेसमेंट गया है, उस स्टूडेंट को पता है कि मेरा फिक्स्ड इतना है, मेरा वेरिएबल इतना है। तो ये चीज समझो। अब वहां पे जो कॉलेज होंगी, यूनिवर्सिटी होंगी, वो ये नहीं लिखेंगी ना कि 25 लाख सीटीसी और उसमें से 10 लाख फिक्स्ड, या फिर खाली 10 लाख फिक्स्ड का वो वहां पे वेबसाइट पे लिख दे खुद की। नहीं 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 भाई, वो पूरा सीटीसी लिखेंगी, क्योंकि यार यूनिवर्सिटी तो यही मान के चलती है कि अच्छा परफॉर्म करेगा वो वेरिएबल भी अमाउंट पूरा लेगा और फिक्स्ड भी अमाउंट पूरा लेगा। यूनिवर्सिटी तो यही मानेगी ना, या फिर कॉलेज तो यही मानेगी ना। ठीक है भाई, उसको मानना भी चाहिए, उसकी कोई गलती नहीं है इसमें, स्टूडेंट को मेहनत करनी चाहिए, वेरिएबल भी उसको लेना चाहिए। बट वही है कि मैं ये बोल रहा हूँ कि वो परफॉर्मेंस बेस्ड है, हमको उसको देख के नहीं चलना है, अपने को सिर्फ फिक्स्ड अमाउंट पे फोकस करना है कि ये ज़्यादा होना चाहिए। जिस भी कंपनी में जाओ फिक्स्ड अमाउंट ज़्यादा होना चाहिए एज कंपेयर टू वेरिएबल। अभी जो मैंने आपसे बात करी थी, जो 10 लाख की कंपनी आई थी जिंग एचआर करके, ठीक है, तो इस कंपनी के अंदर क्या इसने स्टार्टिंग से ही बच्चों को 7 लाख जो फिक्स्ड अमाउंट था वो देना चालू कर दिया था? नहीं भाई, कोई भी कंपनी ऐसा नहीं करती।
हो सकता है बहुत सारी कंपनी स्टार्टिंग से ही खुद का जो पैकेज है वो देना चालू कर दे, बट बहुत सारी कंपनी होती है, मैक्सिमम कंपनी ऐसी ही होती हैं जो जब तक आपकी एमबीए कंप्लीट नहीं हो जाती आपको स्टाइपेंड देती है, कुछ अमाउंट देती है मंथली का। फॉर एग्जांपल हो सकता है 35 दे दे, हो सकता है चालीस हज़ार दे दे, हो सकता है पचास हज़ार दे दे। वो उस कंपनी पे डिपेंड करता है कि वो आपको मंथली स्टाइपेंड कितना देगी। वो जब आप रजिस्टर करते हो तो उसके पास में आप देखते हो ना सी जॉब प्रोफाइल में, उसमें पूरी की पूरी डिटेल दी होती है कि स्टार्टिंग में जो आपको स्टाइपेंड मिलेगा वो तीस चालीस हज़ार जो भी है वो मिलेगा। बाद में आपका जब एमबीए का डिग्री पूरा हो जाएगा तब आपका जो प्री प्लेसमेंट ऑफर है, जो 10 लाख रुपए का जो ये ऑफर है जिसमें से 7 लाख अमाउंट फिक्स्ड है, वो मिलना चालू होगा। कब? जब आपका एमबीए पूरा कंप्लीट हो जाएगा तब। तो ये भी ध्यान रखना कि जो कंपनी आएंगी वो स्टार्टिंग में आपको कुछ स्टाइपेंड देंगी, जो कुछ भी हो सकता है 35, 40, 50, ठीक है। तो आपको ये भी ध्यान रखना है कि स्टार्टिंग में कौन सी कंपनी अच्छा स्टाइपेंड दे रही है। पता पड़ा है कि 10 लाख की कंपनी तो आ गई पर स्टार्टिंग में पैसा दे रही है वो 15,000 रुपये। अब हो सकता है कि 15,000 रुपये में आपने काम कर दिया हो एक साल तक, जब तक आपकी एमबीए की डिग्री पूरी नहीं हुई हो। हो सकता है बाद में कंपनी आपको निकाल भी दे। बहुत सारी कंपनी ऐसी भी होती हैं जो आएंगी, बहुत सारे बच्चे लेके चली जाएंगी। बाद में जब बात आती है ना पीपीओ की, जब भाई वो एकदम से बच्चे की परफॉर्मेंस और सब चीज़ें चेक करने लग जाती हैं कि किसने कैसा काम करा, किसने कैसा काम करा, अच्छा ये ये बच्चे बढ़िया थे, चलो इन दो को रख लो, बाकी सबको निकालो। तो ये चीज़ का भी आपको ध्यान रखना है। स्टार्टिंग में स्टाइपेंड भी बढ़िया तीस पैंतीस चालीस हज़ार तो कम से कम मिलना चाहिए ना, इतना भी नहीं तो मतलब 25-30 तो मिले ही। इससे कम में अगर आप जा रहे हो और उसके बाद अगर आपको उसने पीपीओ भी नहीं दिया तो भाई उसमें भी बहुत बड़ी दिक्कत है। या तो आपकी काम तो आपको बढ़िया ही करना है, ठीक है, जितना टाइम भी आप कंपनी में एक साल तक काम कर रहे हो, जब तक आपकी एमबीए पूरी नहीं होती, काम आप बढ़िया करो, ठीक है। हो सकता है आपको पीपीओ मिल जाए, हो सकता है भाई कंपनी नहीं दे, दोनों ही बातें हैं। तो मैं यहाँ पे एकदम स्ट्रेट फॉरवर्ड चीज़ें बता रहा हूँ आपको जो हो सकती है आगे, ठीक है ना। एक साढ़े आठ लाख की भी कंपनी आई थी, क्वांटिफाई नाम था उसका, ठीक है। स्टार्टिंग में पच्चीस हज़ार रुपये दे रही थी वो, जब तक आपकी एमबीए कंप्लीट नहीं हो रही। तो वो कंपनी पे डिपेंड करती है कि कितना कौन सी कंपनी आपको पैकेज दे रही है और स्टार्टिंग में कितना स्टाइपेंड दे रही है जब तक आपकी एमबीए पूरी नहीं होती। तो एक चीज़ और बता देता हूँ, कई की कंपनी मान लो दस लाख की आ रही है, ठीक है, या फिर पंद्रह लाख की या बीस लाख की आ रही है, तो आपको लग रहा है कि भाई इसका स्टार्टिंग का स्टाइपेंड तो हो सकता है ज़्यादा हो, बट हो सकता है कि भाई जब तक आपकी एमबीए चले उसका स्टाइपेंड पैंतीस ही हो या फिर उसका पच्चीस ही हो, पंद्रह लाख या दस लाख की कंपनी। अब हो सकता है कि जो छः या सात लाख की कंपनी आई है उसका स्टाइपेंड वो दस पंद्रह लाख वाली कंपनियों से ज़्यादा हो।
हो सकता है वो जो सात लाख की कंपनी आई है वो स्टार्टिंग में आपको पैंतीस हज़ार या चालीस हज़ार वो ही दे दे, बट वो आपको देखना है कि कौन सी कंपनी किस टाइप की है, कि आगे ये कंपनी मेरे को धोखा तो नहीं दे, दे जाएगी, ये कंपनी मेरे साथ लॉयल तो रहेगी, क्या ये मेरे को पीपीओ आगे दे देगी। तो आपको देखना है कि कंपनी कितनी बड़ी कंपनी है, ठीक है। अगर स्टार्टअप कंपनी हुई या फिर उसका ना चेक करना आपको पूरा का पूरा कंपनी के बारे में, ऐसे ही नहीं चले जाना किसी कंपनी में, क्योंकि यार आज के टाइम पे ना सबको जोर होता है पैसा देते हुए। कोई कंपनी आपको बढ़िया पीपीओ देती है ना तो भाई उसको जोर भी बहुत आता है, वो चाहती है कि बच्चा अच्छा ही हो। यार कंपनी का तो बनता है कि वो बीस बच्चे पहले लेगी, उसके बाद दो तीन बच्चे बढ़िया सेलेक्ट करेगी। तो कंपनी तो यही चाहेगी, अगर आप किसी कंपनी के मालिक हो तो आप भी यही चाहोगे कि बढ़िया बढ़िया बच्चा है काम करने वाला, जो टाइम पास बच्चा है वो नहीं आए। तो एक तो आपको खुद की परफॉर्मेंस एकदम एक नंबर रखनी है, टॉप नॉच, ठीक है। दूसरी चीज़ का ये ध्यान रखना है कि कंपनी की रिसर्च कर लेना पहले ही बैठ के। मैं आपको एक ही चीज़ बोलूँगा कि भाई स्टार्टअप कंपनी में जाने से अच्छा है किसी बढ़िया कंपनी में जाओ, बिग कंपनी में जाओ, ठीक है। कॉरपोरेट की कोई कंपनी मिल जाए तो बहुत ही बढ़िया है। तो बढ़िया बढ़िया कंपनियां भी हो सकता है आए, ठीक है, तो उनमें जाने की कोशिश करो, अगर हो जाता तो बहुत बढ़िया है, क्योंकि स्टार्टअप का ना भाई कोई भरोसा नहीं है, सच बता रहा हूँ। अब बात कर लेते हैं अपन कि पीपीओ से पहले प्री प्लेसमेंट ऑफर जो कंपनियां देने वाली होती हैं, बाद में जब आपकी एमबीए पूरी होती है उससे पहले वो आपको कितना स्टाइपेंड दे देती हैं, वो Highest कितना होता है, average कितना होता है और लोएस्ट कितना होता है, उसकी बात कर लेते हैं। Highest स्टाइपेंड, सब मेरी क्लास की बात कर रहा हूँ, ठीक है, मेरे ही सेक्शन की बात कर रहा हूँ, थर्टी सेवन से फोर्टी थाउजेंड, average स्टाइपेंड ट्वेंटी से ट्वेंटी फाइव थाउजेंड और लोएस्ट स्टाइपेंड फिफ्टीन थाउजेंड। तो ये वाला ही सिनेरियो था जहाँ पे इतना इतना स्टाइपेंड देखने को मिला था हम लोगों को कंपनियों के अंदर। सारी की सारी चीज़ें मैंने आपको क्लियर कर दी हैं, Highest कितना है, average कितना है, लोएस्ट कितना है, और ये सारी की सारी मेरी क्लास की बात करी है, ठीक है। हाँ तो गाइज अब बात कर लेते हैं बहुत सारे क्वेश्चन जो न्यू न्यू जो स्टूडेंट कैंपस में जाते हैं, यूनिवर्सिटी में एडमिशन लेते हैं, उनके जहन में बहुत सारे क्वेश्चन उत्पन्न होते हैं। तो जब मैं स्टूडेंट से बात करता हूँ या फिर उनके चैट पे मैसेज देखता हूँ तो मैंने बहुत सारे इधर लिख लिए हैं, जो भी उनकी क्वेरी होती है ना स्टार्टिंग में, तो वो उनके भी मैं जवाब दे देता हूँ। हो सकता है बहुत सारे लोगों की क्वेरी उनसे भी सॉल्व हो जाए, ठीक है। फिक्स्ड और वेरिएबल कितना होता है कंपनी का? तो भाई फिक्स्ड और वेरिएबल कंपनी पे ही डिपेंड करता है कि सामने वाली कंपनी आपको फिक्स्ड अमाउंट कितना दे रही है, वेरिएबल अमाउंट कितना दे रही है, ठीक है। आपके पास जब कंपनी आएगी ना, उसकी जब आप जॉब प्रोफाइल देखोगे, हर एक कंपनी की जॉब प्रोफाइल आपको दी जाएगी, उसके बाद ही आप रजिस्टर करते हो। आप चाहो तो रजिस्टर करो, आप चाहो तो मत करो, ठीक है। तो जॉब प्रोफाइल में साफ-साफ लिखा होगा कि फिक्स्ड अमाउंट हमारा इतना है, वेरिएबल अमाउंट हमारा इतना है। तो अगर आपको सही लगे तो आप रजिस्टर करना, अगर आपको सही नहीं लगे तो मत करना, क्योंकि आपको मैंने पहले ही बताया बहुत सारी कंपनी ऐसी होती हैं जिनका पैकेज सीटीसी होगा पंद्रह लाख का, ठीक है, बट उनका हो सकता है वेरिएबल बहुत ज़्यादा हो, फिक्स्ड बहुत कम हो, ठीक है। मैक्सिमम यही देखने को मिलता है कि वेरिएबल अमाउंट बहुत ज़्यादा है कंपनियों का और फिक्स्ड अमाउंट बहुत कम है। अधिकतर जो छः सात लाख की कंपनी आती है उसके अंदर आपको फिक्स्ड अमाउंट ज़्यादा देखने को मिलेगा, वेरिएबल बहुत कम होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि कॉलेज की वेबसाइट पे लिखा होता है पच्चीस लाख पचास लाख, क्या ये सच है? इतना प्लेसमेंट होता है? तो भाई सबसे पहली बात, सच तो है ये, ठीक है। अब ये इतना प्लेसमेंट कैसे होता है, मैं आपको चीज़ बता देता हूँ। बहुत सारे लोग यही सोचते हैं और बहुत सारे लोगों का कमेंट है, मैंने आपको वीडियो में भी बता दिया बट वापस से बता देता हूँ। एक चीज़ नहीं है वो सुनो। क्या होता है कि मैं स्टूडेंट हूँ किसी भी यूनिवर्सिटी का, ठीक है, मेरा उस यूनिवर्सिटी से स्टार्टिंग में जो प्लेसमेंट हुआ वो सात या आठ लाख रुपए का हो गया। अब क्या हुआ, सात आठ लाख रुपए का मेरा वहाँ से प्लेसमेंट होगा किसी भी कॉलेज या यूनिवर्सिटी से। अब क्या होगा भाई, मैं आगे मान लो कोई कंपनी स्विच करता हूँ, मेरा पैकेज लग जाता है पच्चीस लाख रुपए का, ठीक है। तो अब क्या होगा, जिस भी कॉलेज से या यूनिवर्सिटी से मैं पास आउट हुआ हूँ तो वो यूनिवर्सिटी या कॉलेज खुद की वेबसाइट पे ये लिख देगी कि ये हमारा स्टूडेंट था और इसका पच्चीस लाख का प्लेसमेंट हुआ है। अब यार तुम बोलोगे कि भाई वो यूनिवर्सिटी क्यों लिख देगी या वो कॉलेज क्यों लिख देगा कि यार ये स्टूडेंट पच्चीस लाख का प्लेसमेंट है जबकि उसने तो दिया ही नहीं। भाई उसने नहीं दिया, बट भाई मैं स्टूडेंट तो उसी का था ना, उसी यूनिवर्सिटी का था, उसने मेरे को इतनी सारी चीज़ें सिखाई है, उसने मेरे पे इतनी मेहनत करी है। स्टार्टिंग में भले उसने मेरे को आठ लाख का पैकेज दे के भेजा हो, बट बाद में जब मैंने कंपनी स्विच करी, जब मेरे को एक्सपीरियंस हो गया, अब मेरे को तीस लाख का पैकेज मिल रहा है, तो वो यूनिवर्सिटी क्यों नहीं लिखेगी भाई, लिखेगी वो तो। और यूनिवर्सिटी और कॉलेज से भी प्लेसमेंट अच्छा अच्छा पच्चीस लाख पचास लाख का जाता है, कोई बड़ी बात है नहीं। क्या स्टार्टअप कंपनीज में जाना चाहिए? अगर कोई अच्छी कंपनी, बड़ी कंपनी आ रही है प्लेसमेंट के लिए तो सबसे पहले तो उसी को चुनो। अगर कोई स्टार्टअप आपको लग रहा है कि किसी स्टार्टअप में दम है और इस स्टार्टअप में आगे ग्रोथ है, इसमें जाना चाहिए, या फिर वहाँ के जो स्टूडेंट्स हैं, जो वहाँ पे एम्प्लॉय काम कर रहे हैं, वहाँ पे आपने उनको फ़ोन करके पूछा, वो बोल रहे हैं कि बढ़िया है, तो उसमें जाओ, नहीं तो भाई स्टार्टअप में मत जाओ, ठीक है। क्योंकि स्टार्टअप में सीधी बात है कि रिस्क है, रिस्क तो है। बड़ी कंपनियों में जाओगे हो सकता है सैलरी कम हो, बट भाई वहाँ पे थोड़ी ज़िंदगी ना सुकून की है। स्टार्टअप में ना अगर आप प्रेशर नहीं ले सकते, मचमच नहीं चाहिए, तो तो भाई जो बड़ी कंपनी है उनमें चले जाओ। अगर आप सोचते हो कि हाँ ठीक है पैसा भी छापना है, स्टार्टिंग में थोड़ा मचमच ले लेंगे, काम भी ज़्यादा कर लेंगे, तो स्टार्टअप में चले जाओ। और सीखने को भी अगर तुम चाहते हो कि मिल जाए तो स्टार्टअप में जाना ठीक है। अगला क्वेश्चन ये है कि प्लेसमेंट स्टार्ट होते ही लेना चाहिए या फिर लास्ट में?
मेरे हिसाब से तो भाई जब प्लेसमेंट के लिए कंपनी आ रही है, जब तुम्हारे प्लेसमेंट स्टार्ट हो गए, उसी टाइम तुमको प्लेसमेंट ले लेने चाहिए। जैसे जैसे कंपनी आते जाए रजिस्टर करते जाओ, ठीक है। और अगर तुम्हारा प्लेसमेंट हो जाता है तो भाई स्टार्टिंग में ही ले लो, क्योंकि बहुत सारे स्टूडेंट ऐसे होते हैं जो बोलते हैं अरे भाई अभी तो घना टाइम पड़ा है, आराम से लेंगे ना प्लेसमेंट, कितनी क्या जल्दी है, थोड़ी और मौज काट लेते हैं कैंपस के अंदर, क्योंकि कंपनी ऐसा तो है नहीं आनी बंद होगी नहीं, क्योंकि उस टाइम उनको इसलिए ये लगता है कि कंपनी आनी बंद नहीं होगी। एक दिन की तीन तीन चार चार कंपनी आती हैं कैंपस में, तो वो ये सोचते हैं कि कंपनी तो आ ही रही है, बढ़िया बढ़िया कंपनी आ रही है, सात लाख की, आठ लाख की, छः लाख की, पाँच लाख की। उनको ये लगता है कि और ऊपर और भी ज़्यादा पैकेज वाली कंपनी अभी आनी बाकी है। बट भाई लास्ट में क्या होता है, लास्ट में आते आते जो पैकेज होता है ना कंपनियों का वो गिर जाता है। स्टार्टिंग में कंपनीज इसलिए जाएंगी क्योंकि भाई वो चाहती है बच्चे को छांटना, वो चाहती है कि पाँच सौ बच्चे हैं तो पाँच सौ में से पाँच बच्चे लाऊं एकदम तगड़े, समझ रहे हो ना। तो वो बढ़िया छांटती है बच्चा स्टार्टिंग में, क्योंकि बच्चे बहुत होते हैं। तो लास्ट में क्या रहता है, छंटा हुआ बच्चा रह जाता है। अब एक चीज़ समझो यार कि लास्ट में छंटा हुआ बच्चा रहेगा तो पैकेज तो कंपनियों का कम होएगा ही ना। हो सकता है अच्छे पैकेज की भी कई कंपनी आ जाए, बट लास्ट में जो पैकेज होगा वो कमी देखने को मिलेगा भाई आपको। तो जल्दी से जल्दी जो भी कंपनी आ रही है प्लेसमेंट लो और निकलो, टाइम वेस्ट मत करो भाई, इधर कोई मतलब नहीं है, क्योंकि जितनी जल्दी प्लेसमेंट ले लोगे तुम्हारा ही फायदा है, तुम्हारा पैसा बचेगा, हॉस्टल का पैसा बचेगा तुम्हारा, जल्दी से तुम कमाना चालू कर दोगे, वो मंथली तुम्हारे पास पैसा आना चालू होगा। ये चीज़ समझो ना, थोड़ा दिमाग लगाओ यार, जितनी जल्दी लोगे तुम्हारा फायदा है। क्योंकि तुम ये सोच रहे हो कि अच्छी कंपनी आएंगी आएंगी आएंगी, क्योंकि हर बच्चा यही सोच रहा है, वो इसी फिराक में बैठा है कि कुछ समय बाद ले लेंगे प्लेसमेंट, क्या जल्दी है। लास्ट में आते आते पता है क्या होता है, फिर ना बच्चे डिप्रेशन में जाना चालू कर देते हैं जब कंपनी नहीं आती, अरे यार अब प्लेसमेंट कैसे लेंगे, अब तो प्लेसमेंट लगेगी नहीं। फिर वो सोचते हैं यार स्टार्टिंग में ले लेते तो सही रहता, अब तो कोई कंपनी नहीं आ रही। भाई ये इतना ज़्यादा पूछे जाने वाला क्वेश्चन है ना मेरे से, क्या हमारा प्लेसमेंट हो जाएगा भैया? तो सच बता रहा हूँ मेरे भाइयों मेरी बहनों, मेरे को कुछ नहीं पता कि आपका प्लेसमेंट होगा नहीं होगा। यार मैं कैसे बता सकता हूँ कि आपका प्लेसमेंट होगा या नहीं। अगर मान लो मैं आपको बोल दूं कि हाँ यार हंड्रेड परसेंट प्लेसमेंट है उस यूनिवर्सिटी का या उस कॉलेज का, चले जाओ कोई दिक्कत नहीं है भाई, तुम चले जाओगे मेरे कहने पे, ठीक है। बाद में तुम्हारा प्लेसमेंट नहीं हुआ ना, तुम मेरे को गाली दोगे, बोले उसने कहा था कि उसमें चले जाओ तुम्हारा प्लेसमेंट हंड्रेड परसेंट है। प्लेसमेंट होना नहीं होना आप पे डिपेंड करता है, आप कैसा परफॉर्म करते हो पूरा आप पे डिपेंड करता है, ना तो यूनिवर्सिटी पे डिपेंड करेगा। उसका काम सिर्फ कंपनियां ला के देना, वो ला के दे देगी आपको। प्लेसमेंट लेना किसकी जिम्मेदारी है, स्टूडेंट की। तो वो आप पे है कि आप प्लेसमेंट लेके निकल पाते हो या नहीं निकल पाते। स्टूडेंट्स का तो प्लेसमेंट हो रहा है ना, ऐसा तो है नहीं कि हो नहीं रहा। अब जिनका हो रहा है हो सकता है उनमें से आप हो, हो सकता है नहीं हो, दोनों ही बातें हैं ना। मेहनत करते रहो, खुद को इम्प्रूव करते रहो, नॉलेज लेते रहो, दुनिया से सीखते रहो, उसको सिखाने की कोशिश मत करो, सीखो दुनिया से, ठीक है। जितना सीखोगे तुम्हारा फ़ायदा है। अगर तुम चाहते हो तुम्हारी किस्मत साथ दे, तुम्हारा लक साथ दे, तो ऊपर वाले की कृपा तुम पे होनी बहुत ज़रूरी है। और ऊपर वाले की कृपा उसी पे ही होती है जो उसको याद करता रहता है। सबसे ज़्यादा कंपनीज कौन सी जॉब प्रोफाइल की आती हैं? भाई पहले भी मैं आपको वीडियो में बता चुका हूँ कई बार, वापस से बता देता हूँ कि 70 टू 75% जो कंपनीज़ हैं वो मार्केटिंग एंड सेल्स से रिलेटेड आती हैं और मार्केटिंग एंड सेल्स की ही जॉब प्रोफाइल लेके आती हैं बहुत सारी कंपनी। बाकी की 25 से 30% जो कंपनी बची उनमें बाकी के सारे स्पेशलाइजेशन आ जाते हैं, बाकी की सारी जॉब प्रोफाइल आ जाती है, ठीक है। बहुत सारे भाई लोग अलग अलग स्पेशलाइजेशन, फाइनेंस हो गया, बिजनेस एनालिटिक्स हो गया, तो भाई बिजनेस एनालिटिक्स मान लो कोई स्पेशलाइजेशन है, ठीक है, इससे रिलेटेड कंपनी आएगी। ऐसा नहीं है कंपनी बिल्कुल नहीं आने वाली, कंपनी आएगी, हो सकता है 1 2 3 कंपनी आ जाए, बट कम कंपनियां आएंगी as compare to marketing and sales. ये ध्यान में रखो, सबसे ज़्यादा कंपनी मार्केटिंग एंड सेल्स की है और सबसे ज़्यादा जो कंपनियां हैं वो स्टार्टअप कंपनियां आएंगी, मैं आपको पहले ही बता देता हूं। अगला क्वेश्चन है, प्लेसमेंट मिलने के कितने परसेंट चांस हैं एमबीए में? तो भाई अब कितने परसेंट चांस हैं, तो मेरे हिसाब से मैं ये बोलूँगा 90% चांस है आपको प्लेसमेंट मिलने के। अब 90% चांस क्यों है, मैं ऐसा क्यों बोल रहा हूँ कि 90% चांस आपको प्लेसमेंट मिल जाएगा? अब यार बहुत ज़्यादा लोग पूछते हैं ना, तो फिर मेरे को बोलना पड़ता है 90% चांस है कि आपको प्लेसमेंट मिल जाएगा। और वो इस वजह से है क्योंकि मैं ये देख रहा हूँ कि जो कैंपस है, यूनिवर्सिटी जो है, वो इतनी कंपनियां तो ला के दे ही रही है कि आपका प्लेसमेंट इजीली हो जाएगा। 90% मैं इसलिए बोल रहा हूँ, वो भी यूनिवर्सिटी के कारण, ठीक है। 10% अलग चीज़ है, वो मैं आपको बताऊंगा क्या। 90% इसलिए बोल रहा हूँ क्योंकि मेरे को यूनिवर्सिटी पे तो भरोसा है कि वो कंपनियां तो इतनी लाई देगी कि आपका 90% चांसेस है कि प्लेसमेंट हो जाए। 10% क्यों चांस नहीं है कि तुम्हारा प्लेसमेंट नहीं हो, वो तुम्हारी परफॉर्मेंस है, तुम इंटरव्यू में कैसा परफॉर्म करते हो वो तुम पे डिपेंड करता है। 10% जो मैंने छोड़ा है वो डिपेंड करता है तुम पे। जो भी मेरे को लगता था कि आप लोगों की क्वेरी हो सकती है, आप लोगों के डाउट्स हो सकते हैं, बेसिकली ये सारे जो डाउट्स थे ये स्टूडेंट्स के ही थे जो मेरे को फ़ोन करके या फिर मैसेज पे पूछते थे, तो उसका मैंने वीडियो बना दिया था। तो हो सकता है बहुत सारे स्टूडेंट की क्वेरी इस वीडियो से सॉल्व हो जाए, ठीक है। मेरे पास जितना कुछ था ना, मैंने आपको वो सब कुछ बता दिया। जैसे जैसे मेरे को याद आता जाता है मैं क्या है कॉपी पे नोट डाउन करता रहता हूँ और उसके ऊपर वीडियो बना देता हूँ, ठीक है। तो हो सकता है बहुत सारी चीज़ें रह गई हो, जो रह गई होंगी उसकी अपन और वीडियो ले आएंगे, उसमें क्लियर कर देंगे चीज़ें। इस वीडियो में मैंने मैक्सिमम चीज़ें जो एक फ्रेशर को समझ आनी चाहिए या फिर मेरे को लगता है कि जो उसको पता होनी चाहिए, मैंने सब कुछ क्लियर कर दिया है मेरी तरफ से। और इसके अंदर ये सारा का सारा पॉइंट ऑफ व्यू मेरा है, मैं किसी पे थोप रहा नहीं कि भाई ऐसा ही करना है तुमको, ऐसा ही होगा तुम्हारे साथ। मैं किसी भी यूनिवर्सिटी, कॉलेज, स्टूडेंट, कंपनी, किसी को भी गलत बोलने के उद्देश्य से कभी कोई वीडियो नहीं बनाता हूँ। मैं सिर्फ मेरा एक्सपीरियंस आप लोगों के साथ शेयर करता हूँ, किसी को गलत बोलने का मेरा कोई उद्देश्य नहीं होता है यूट्यूब के ऊपर या फिर जो भी मैं वीडियो बना रहा हूँ उसके ज़रिए, ठीक है। मैं चाहता हूँ कि आपको एक क्लियर चीज़ें पता लग जाए कि ऐसी ऐसी चीज़ें हैं, प्रॉब्लम्स हैं तो ये है, फ़ायदे हैं तो ये है, ठीक है। आज की वीडियो यहाँ पे ख़त्म करता हूँ, उम्मीद है आप सब लोगों को पसंद आई होगी, ठीक है। और जिन्होंने वीडियो यहाँ तक देखा उसका हाथ जोड़ के धन्यवाद भाई, आप इतनी देर तक इस वीडियो पे बने रहे। तो मिलते हैं गाइस नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए tata bye bye, thank you so much, love you guys, take care, bye.